Good evening everyone, welcome to civil services study. Practice set number 317 पर आ जाइए UPPCS के लिए। प्लेलिस्ट इस टेस्ट सीरीज़ की बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 317 तक पहुँच सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। दो से तीन सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद, अपना भी सोचना कि आंसर क्या होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर वन का उत्तर दीजिए। तो मौर्य काल में प्रतिवेदक शब्द निम्नलिखित में से किसको संदर्भित करता था? प्रतिवेदक क्या धनवान व्यापारी था, क्या कर संग्राहक था, क्या पुजारी था या संवाददाता था, रिपोर्टर्स। तो क्या था? धनवान व्यापारी नहीं था, संग्राहक, कर संग्राहक नहीं था, पुजारी नहीं था, रिपोर्टर्स या संवाददाताओं को। तो मौर्य काल में प्रतिवेदक शब्द जो है रिपोर्टर्स अथवा संवाददाताओं को संदर्भित करता था। मौर्य काल में अशोक ने कहा था कि प्रतिवेदक को प्रजा से जुड़े किसी भी समाचार से मुझे, ठीक है, सदैव अवगत कराया जाना चाहिए। ये प्रतिवेदक के लिए उसने बोला था। मैं कहीं भी, मैं चाहे कहीं पर भी रहूं, ठीक है, चाहे विश्राम कक्ष में रहूं या वाटिका में रहूं, मैं लोगों के विषय को, विषयों का जो है निराकरण हर स्थल पर करूंगा, ठीक है, ऐसा कहते थे वो, अशोक कहता था ऐसे प्रतिवेदक को कि चाहे कहीं पर भी रहूं, प्रजा सी, प्रजा की जो भी समस्याएं हैं उन्हें मुझको हर समय पर जो है अवगत अवगत कराया जाए, चाहे मैं विश्राम कर रहा हूँ, वाटिका में बैठा हूँ, ठीक है, कहीं पर भी हूँ चाहे। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। जब मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन अधिक होती है तो रुपए की सांकेतिक प्रभावी विनिमय दर वास्तविक प्रभावी विनिमय दर से अधिक होती है। पहला स्टेटमेंट तो ये हो गया। दूसरा है उदारीकृत विनिमय दर तंत्र प्रणाली बाजार संचालित विनिमय दर है जो आधिकारिक दर को प्रभावित करती है। फिर से सुन लीजिए दूसरा स्टेटमेंट, उदारीकृत विनिमय दर तंत्र प्रणाली बाजार संचालित विनिमय दर है जो आधिकारिक दर को प्रभावित करती है। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट और सही पूछा है तो सी है इसका आंसर। तो देखिए, जब मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन के वजन को रुपए की सांकेतिक प्रभावी विनिमय दर, रुपए की सांकेतिक प्रभावी विनिमय दर को बोलते हैं इंग्लिश में नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट यानी नीर के साथ समायोजित किया जाता है तो हमें रुपए की वास्तविक प्रभावी विनिमय दर, इसको बोलते हैं रीर यानी रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट, ठीक है। जब मुद्रास्फीति अधिक होती है तो रुपए का रीर नीर से अधिक होता है, ठीक है। जब इन्फ्लेशन अधिक होती है तो nominal effective exchange rate real effective exchange rate से, ठीक है, कम होता है, ठीक है।
यानी अधिक कौन सा हो गया? अधिक हो गया रीर, यानी रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट अधिक हो गया और नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट कम हो गया। अब देखिए, उदारीकृत विनिमय दर तंत्र प्रणाली जो है उसको केंद्रीय बजट उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे में पारित किया गया था और इस प्रणाली द्वारा भारत में अपनी मुद्रा को नियमित, अपनी मुद्रा को नियत विनिमय दर से प्रतिस्थापित कर अस्थायी विनिमय दर प्रणाली युग में जो है कदम रखा। बाजार चलित विनिमय दर विदेशी मुद्रा की मांग की वास्तविक प्रवृत्ति और अर्थव्यवस्था में घरेलू मुद्रा की आपूर्ति को दर्शाती है। यह बाजार द्वारा संचालित विनिमय दर है जो ऑफिशियली यानी आधिकारिक दर को प्रभावित करती है। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। भारत में पाई जाने वाली रेड सॉइल यानी लाल मृदा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देखिए, लाल मिट्टी रवेदार आग्नेय चट्टानों पर विकसित होती है और लाल मिट्टी में काली मिट्टी की अपेक्षा निक्षालन अधिक होता है। लाल मिट्टी में नाइट्रोजन, ह्यूमस और फास्फोरस तथा चूने की कमी होती है। कमी होती है, अधिक होती है। देखिए, इन चीज़ों की कमी है तभी तो ये कम उपजाऊ है, ठीक है, इसलिए लाल दिखाई देती है। करेक्ट है स्टेटमेंट। और लाल मिट्टी काली मिट्टी की अपेक्षा जो है अपेक्षाकृत अधिक निक्षालित होती है, सही है वाला भी। और रवेदार आग्नेय चट्टानों पर विकसित होती है। तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हो जाते हैं यहाँ पर। डी है इसका आंसर वन टू थ्री। तो दक्कन के पठार के पूर्वी और दक्षिणी भाग में कम वर्षा वाले क्षेत्रों में रवेदार यानी क्रिस्टलीय आग्नेय चट्टानों पर लाल मिट्टी विकसित होती है। लाल मिट्टी अधिक निक्षालन वाली जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, जलोढ़ मिट्टी है, जबकि काली मिट्टी जो है वो अजलोढ़ है, ठीक है, आल जलोढ़ एवं कम निक्षालित मृदा है। अब देखिए, लाल मिट्टी में नाइट्रोजन, ह्यूमस, फास्फोरस और चूने की कमी होती है, किंतु इसमें पोटास जो है वो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है लाल मिट्टी में। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। क्या एक तरफ शिल्प है और उसके सामने उसका स्थान है। चिकन करी और जरी, उत्तर प्रदेश। जागते रहो, चिकन करी नहीं है वो, ठीक है, चिकनकारी और जरी के सामने लिखा है उत्तर प्रदेश। और क्या है, कलमकारी के सामने लिखा है आंध्र प्रदेश, और चंदेरी साड़ी के सामने लिखा है मध्य प्रदेश। तो चिकनकारी और जरी उत्तर प्रदेश करेक्ट है ऊपर, कलमकारी पेंटिंग आंध्र प्रदेश करेक्ट है, चंदेरी साड़ियाँ मध्य प्रदेश करेक्ट है। तो सारे के सारे तो करेक्ट हो गए, one two three, option number D. और बनारसी साड़ियाँ बनारस उत्तर प्रदेश हो जाता अगर होता तो। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। तोलकाप्यम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तोलकाप्यम तोलकाप्यर द्वारा लिखा गया एक तमिल व्याकरण से संबंधित ग्रंथ है। तोलकाप्यम में भूमि के पांच प्रकार बताए गए हैं। पांच प्रकार बताए गए हैं, दो प्रकार बताए गए हैं, पांच प्रकार बताए गए हैं, करेक्ट है बिल्कुल। और तोलकाप्यम तोलकाप्यर द्वारा लिखा गया एक तमिल व्याकरण है।
सही है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो तोलकाप्यम तोलकाप्यर द्वारा लिखा गया था और इसे तमिल साहित्यिक ग्रंथों में सबसे प्राचीन माना जाता है। हालांकि यह तमिल व्याकरण से संबंधित एक ग्रंथ है, लेकिन यह उस समय की राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक स्थितियों के बारे में भी जानकारी प्रदान करता है। देखिए, तोलकाप्यम भूमि के पांच मुख्य प्रकार बताए गए हैं। ठीक है, तोलकाप्यम में तोलका तोलकाप्यम में भूमि के पांच मुख्य प्रकार बताए गए हैं। कौन कौन से हैं वो? कुरुंजी भूमि, कुरुंजी कुरुंजी यानी पहाड़ी भूमि, मुल्लई मुल्लई यानी देहाती भूमि, मरुदम यानी कृषि योग्य भूमि, नेदल समुद्रवर्ती भूमि और पलई रेगिस्तानी भूमि। ठीक है, तो रेयर टू रेयर केस में ये पूछ सकता है, लेकिन एक प्रश्न पूछ रखा है कि तोलकाप्यम में भूमि के पांच प्रकार बताए गए हैं, उसमें जो कुरुंजी प्रकार है वो किस प्रकार की भूमि है? पहाड़ी भूमि, रेगिस्तानी भूमि, समुद्रवर्ती भूमि या कृषि भूमि। तो कैसी है कुरुंजी? पहाड़ी भूमि। और पलई भी याद रखिए रेगिस्तानी भूमि है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। धर्म सभा से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। राजा राम मोहन राय ने वर्ष उन्नीस सौ अठारह सौ तीस में धर्म सभा की स्थापना की थी। धर्म सभा एक रूढ़िवादी समाज था जिसने सती प्रथा के उन्मूलन का विरोध किया था। देखिए, राजा राम मोहन राय के बारे में आपने इतना पढ़ा होगा, लेकिन क्या आपने सुना था कोई धर्म सभा जैसी चीज़ की स्थापना की थी उन्होंने? ब्रह्म समाज का तो है। देखिए, वर्ष 1830 में धर्म सभा की स्थापना तो हुई थी, लेकिन राजा राम मोहन राय ने नहीं की थी, राधाकांत देव ने की थी। और धर्म सभा एक रूढ़िवादी समाज था जिसने सती प्रथा के उन्मूलन का विरोध किया था। दूसरा वाला करेक्ट है, पहला वाला गलत है। तो ब्रह्म समाज के विचारों के प्रतिकार के उद्देश्य में वर्ष 1830 में राधाकांत देव ने, किसने? राधाकांत देव ने धर्म सभा की स्थापना की थी। इसने गलत है पहला स्टेटमेंट। धर्म सभा एक रूढ़िवादी समाज था जिसने सामाजिक धार्मिक मामलों की यथास्थिति के संरक्षण के पक्ष में प्रतिबद्धता दिखाई और सती प्रथा के उन्मूलन का विरोध कर रहा था ये। ठीक है, अब देखिए, लेकिन ये एक चीज़ ठीक कर रहा था क्या? यह लड़कियों के लिए पश्चिमी शिक्षा के प्रसार के पक्ष में था। ठीक है, समाज चाहता था थोड़ी बहुत अंग्रेजी आ जाए। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। 1918 का खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी द्वारा चलाया गया पहला असहयोग आंदोलन था। फिर से सुन लीजिए, 1918 का खेड़ा सत्याग्रह महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया पहला असहयोग आंदोलन था।
दूसरा स्टेटमेंट है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी ने किसानों की स्थिति का जायजा लेकर इस आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस सत्याग्रह के परिणाम स्वरूप सरकार कर निलंबन करने और सभी जब्त संपत्ति वापस करने में सहमत हुई, ब्रिटिश सरकार। क्या करेक्ट है तीनों के तीनों स्टेटमेंट या कोई गलत है? देखिए तीनों के तीनों एग्जैक्ट करेक्ट है, करेक्ट है, पहला भी, दूसरा भी, तीसरा भी। तो 1918 का खेड़ा सत्याग्रह महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया पहला असहयोग आंदोलन था। ठीक है, पहला असहयोग की बात हो रही है, पहला असहयोग आंदोलन था। लेकिन 1917 का चंपारण इससे पहले शुरू था। ठीक है, अब देखिए असहयोग की बात हो रही है यहाँ पे। गुजरात के खेड़ा जिले में किसान फसलों के नष्ट होने के कारण और सरकार द्वारा भू राजस्व माफ़ करने की मांग की अनदेखी से अत्यधिक परेशान थे। विट्ठल भाई पटेल और गांधी जी के साथ सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के सदस्यों ने मामले का पता लगाया और किसानों की मांगों की वैधता की पुष्टि की। इसके बाद क्या हुआ? राजस्व संहिता के अनुसार सामान्य उत्पादन के एक चौथाई से भी कम होने पर किसानों को कर छूट, कर में जो है छूट मिल सकती थी और गांधी जी ने किसानों से जो है करों का भुगतान ना करने का आह्वान किया। तो पहला दूसरा करेक्ट हो जाता है यहाँ पर स्टेटमेंट। आंदोलन के परिणाम स्वरूप सरकार ने किसानों के साथ एक समझौता करने की मांग रखी। यह चालू वर्ष के लिए कर निलंबित करने और अगले वर्ष इसकी दर में वृद्धि को कम करने और सभी जब्त संपत्तियों को वापस करने पर सहमति हुई इसमें। ठीक है, तो तीसरा भी करेक्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। वर्ष 1905 के स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? चार में से एक ही सही होगा फिर तो। इसका उद्देश्य ब्रिटिश सरकार को उखाड़ फेंकना था क्या? 1905 के आंदोलन का उद्देश्य, स्वदेशी आंदोलन का उद्देश्य नहीं, गलत है। यह अकस्मात और स्वतः स्फूर्त आंदोलन था, ये भी गलत है। वो 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन था, इसमें बड़े जमींदारों की भागीदारी नहीं थी, ये भी गलत है, बड़े जमींदार शामिल हो गए थे इसमें। बंगाल के स्वदेशी आंदोलन व बहिष्कार का प्रस्ताव गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में बनारस सत्र में पारित किया गया था, ये वाला करेक्ट है। तो देखिए, स्वदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन के विरोध में शुरू हुआ था। इसका उद्देश्य ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध एक मजबूत विमर्श प्रस्तुत करके विभाजन प्रस्तावों के विरुद्ध भारत और इंग्लैंड में जनमत तैयार करना था, न कि देश की आज़ादी।
वर्ष 1905 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बनारस अधिवेशन गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में संपन्न हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ? बंगाल के विभाजन विरोधी और स्वदेशी आंदोलन तथा बहिष्कार के प्रस्ताव का समर्थन किया गया। बंगाल विभाजन और कर्जन की प्रतिक्रियात्मक नीतियों की निंदा की गई। स्वदेशी आंदोलन की बात करें तो कोई स्फूर्त आंदोलन नहीं था ये, इसकी उत्पत्ति हुई थी विभाजन विरोधी आंदोलन से, ठीक है। विभाजन कर दिया था कर्जन ने 1905 में, तो यह आंदोलन पैदा हुआ। अब तक ब्रिटिश शासन के प्रति वफादार रहे जो बड़े जमींदार थे, अब कांग्रेस के पक्ष में आ गए वो, ठीक है, जिसके नेता पत्रकारिता, कानून और अन्य उदार पेशों से उभरे बौद्धिक और राजनीतिक कार्यकर्ता थे। तो स्वदेशी आंदोलन के समर्थन में थे बड़े जमींदार। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। समाचारों में रहा कार्बन क्वांटम डॉट्स किससे संबंधित है? कार्बन क्वांटम डॉट्स किससे संबंधित है? मानव शरीर में कैंसर कोशिकाओं का पता लगाने के लिए नैदानिक उपकरण से। Option number C, carbon quantum dots. तो देखिए, असम स्थित वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद उत्तर पूर्व विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी संस्थान के वैज्ञानिकों की एक टीम ने रासायनिक प्रक्रिया विकसित की है, जिसके द्वारा खराब कोयले को बायोमेडिकल डॉट के रूप में बदला जा सकता है। इसके माध्यम से कैंसर कोशिकाओं यानी कैंसर सेल का पता लगाने में सहायता मिल सकती है। देखिए, यह रासायनिक प्रविधि सस्ते, प्रचुर मात्रा में उपलब्ध, निम्न गुणवत्ता और उच्च सल्फर वाले कोयले से कार्बन क्वांटम डॉट्स बनाने में सहायक है। कार्बन क्वांटम डॉट्स कार्बन आधारित अति सूक्ष्म पदार्थ हैं, जिनका आकार 10 नैनोमीटर या उससे भी कम होता है। देखिए, वैज्ञानिकों का कहना है कि कार्बन आधारित नैनो मटेरियल का उपयोग जैव इमेजिंग के लिए नैदानिक उपकरणों के रूप में किया जाता है तथा इनका प्रयोग विशेष रूप से कैंसर कोशिकाओं का पता लगाने, रासायनिक संवेदन और ऑटो ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स में किया जाता है। तो कार्बन क्रेडिट डॉट्स किससे संबंधित है पता चल गया होगा आपको। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। तीन तीन स्टेटमेंट है, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। साइमन कमीशन की रिपोर्ट की सिफारिशों पर चर्चा करने हेतु गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया था। एक एक स्टेटमेंट थोड़ा बड़ा है, ध्यान से सुनते रहिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहले गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। महात्मा गांधी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में अछूतों के लिए अलग निर्वाचक मंडल की मांग को स्वीकार कर लिया। देखिए, पहला गोलमेज सम्मेलन यहाँ बोल्ड किया गया, स्वीकार बोल्ड किया गया, लेकिन ये चीज़ें आपको एग्जाम हॉल में बोल्ड नहीं मिलेंगी, ठीक है। बिल्कुल एकाग्रचित होकर स्टेटमेंट पढ़ना, बिल्कुल ध्यान से।
तो साइमन कमीशन की रिपोर्ट की सिफारिश पर चर्चा करने हेतु गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया था। करेक्ट है, तीन गोलमेज सम्मेलन हुए 1930, 31, 32। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, पहले में नहीं, गलत है ये वाला स्टेटमेंट। एक व्यक्ति का नाम बताइए जो तीनों गोलमेज सम्मेलन में जिन्होंने हिस्सा लिया था, उनका नाम है डॉक्टर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर। तो और दूसरे गोलमेज सम्मेलन में जो कांग्रेस शामिल हुई थी तो कांग्रेस की तरफ से महात्मा गांधी प्रतिनिधि थे, ठीक है। महात्मा गांधी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में अछूतों के लिए अलग निर्वाचक मंडल की मांग को स्वीकार नहीं किया था, ठीक है। वो नहीं चाहते थे कि अलग निर्वाचक मंडल हो, गलत है। तीसरा वाला स्टेटमेंट, दूसरा भी गलत है, केवल पहला वाला यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो थर्ड से दो कट जाएंगे, केवल एक ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। तो महात्मा गांधी ने कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। उन्होंने अछूतों के लिए एक अलग निर्वाचक मंडल के विचार को अस्वीकार कर दिया था, अस्वीकार नहीं किया था। तो दूसरा तीसरा गलत है, पहला वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो तीन गोलमेज सम्मेलन कांग्रेस के प्रतिनिधि की तरफ से दूसरे गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी हिस्सा हुए, हिस्सा लिया उन्होंने। और तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। पहला गोलमेज सम्मेलन 1930, दूसरा 1931 और तीसरा 1932 में, ठीक है। तो 10 प्रश्न ही ऐड किए गए थे इंपॉर्टेंट बड़े बड़े स्टेटमेंट के साथ, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा कम से कम दो बार, ठीक है। धन्यवाद।